स्टेट मैक्स्वेल्स स्क्रियू रूल स्टेट मैक्स्वेल्स स्क्रियू रूल दिया था उसको एक्स्प्लेइन करना है या इसकी डेफिनेशन लगने है तो अब आप रिकॉल करो तो यह किसे रिलेटेड़ है पास करते हैं उसके अराउंड जो मैंनेटिक फील जनरेट होती है उस मैंनेटिक फील्स को डेरेक्शन फाइंड तरने के लिए इस रूल को अपलाई के जाता है राइट हैंड थम रूल जो है उसका यह दूजरा वर्शन है मैक्सवेल्स स्क्रियू रूल Okay, so the statement is the direction of magnetic field developed around a long straight conductor carrying current can also be given by Maxwell's screw rule which states that if we consider ourselves driving a coq q in the direction of the current, then the direction of the rotation of coq q is the direction of the magnetic field. यहाँ पर right hand thumb rule का एक different version है यह, क्या मानना है हमें? ऐसा मानना है कि हम जो screw है, हम जो screw use करते हैं किसी भी चीज़ को fix करने के लिए, तो उस screw को हमें hold करना है और ऐसा मानना है कि हम screw tight करना है, ठीक है? screw tight करने पर जिस तरह से यह screw अंदर की तरफ जा रहा होगा, तो downward अगर जा रहा है, तो वो जो direction है, वो current की direction मानना है, और जिस direction में screw turn हो रहा होगा, ऐसे ऐसे, वह ही क्या हो जाएगी magnetic field की direction हो जाएगा, ठीक है? इसका opposite, screw पहले से 6 है, माली जिसको हम open कर रहे हैं, तो screw उपर आ रहा है, तो वो current की direction है कि upward आ रहा है, और जो turning है आप लुकुल opposite हो जाएगी, वो जो turning है, वो हो जाएगी magnetic field की direction, तो court screw rule जो होता है, again magnetic field की direction find करने के लिए होता है, through straight conductor carrying current.